नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, जब से हमारे देश में लॉकडाउन लगा है, सबसे बुरी जो मार पड़ी है ना, वो माइग्रेंट वर्कर्स के ऊपर पड़ी है। जैसे ही लॉकडाउन लगा, बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर्स ने अपने होम स्टेट में पहुंचने की कोशिश की पैदल ही, लेकिन इस चक्कर में काफी सारे माइग्रेंट वर्कर्स की डेथ हो गई। बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर्स को विभिन्न राज्यों की सरकारों ने शेल्टर कैंप में रखा और वहां पर फैसिलिटीज तो बिल्कुल ना के बराबर थी। काफी सारे माइग्रेंट वर्कर्स के ऊपर खतरनाक केमिकल्स का स्प्रे किया गया और काफी सारे माइग्रेंट वर्कर्स जो जैसे तैसे करके अपने गांव में पहुंच भी गए, वहां पर भी उन्हें डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ा। देखो, इन सब खबरों ने हमारी कंसाइंस को झकझोर कर रख दिया। ये क्या हो रहा है? जहां भी माइग्रेंट वर्कर्स काम करते हैं, उस राज्य की इकोनॉमी में, उस राज्य की प्रॉस्पेरिटी में, उस राज्य की समृद्धि में एक बड़ा रोल प्ले करते हैं, लेकिन उन राज्यों ने माइग्रेंट वर्कर्स को जैसे छोड़ सा दिया हो। माइग्रेंट वर्कर्स से संबंधित डेटा की हम कुछ बात करें, वैसे तो देखो सरकार का कोई ऑथेंटिक डेटा है नहीं माइग्रेंट वर्कर्स से संबंधित, जबकि होना चाहिए, तभी तो इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए जा सकते हैं। जैसे सरकार कहती है कि माइग्रेंट वर्कर्स को उनके राज्य में पहुंचाया जाए बसों की सहायता से, लेकिन संख्या इतनी ज्यादा है माइग्रेंट वर्कर्स की कि बिना ट्रेन की सहायता से उन्हें नहीं पहुंचाया जा सकता। इसीलिए अब रेल चलने लगी है माइग्रेंट वर्कर्स को उनके घर पहुंचाने के लिए। अगर प्रॉपर डेटा हो तो सरकार इस प्रकार की बातें नहीं बोलेगी कि उनको बसों से पहुंचाया जाए या फिर ये किया जाए। खैर, डेटा की बात करें, देखो वो माइग्रेंट वर्कर्स जो थोड़े समय के लिए या फिर सीजनल बेसिस पे एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं, ऐसे माइग्रेंट वर्कर्स की संख्या ऑलमोस्ट 6 से लेके 6.5 करोड़ के बीच है। और इनमें से आधे ऐसे हैं जो अपना स्टेट छोड़ के दूसरे स्टेट में जाते हैं और आधे ऐसे हैं जो अपने ही स्टेट में एक जगह से दूसरे जगह पर जाते हैं। और अगर देखो इन माइग्रेंट वर्कर्स के फैमिली मेंबर्स को भी हम मिला लें तो टोटल संख्या बैठती है 100 मिलियन यानी 10 करोड़। बात करें काम क्या करते हैं ये माइग्रेंट वर्कर्स, 40% जो ये माइग्रेंट वर्कर्स हैं वो देखो कंस्ट्रक्शन सेक्टर में काम करते हैं, 15% काम करते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में। इस डेटा में हम उन माइग्रेंट वर्कर्स की बात नहीं कर रहे हैं जो लंबे समय के लिए दूसरे राज्यों में रुक जाते हैं, जैसे 3 साल बाद, 5 साल बाद या फिर 10 साल बाद वो अपने होम स्टेट में वापस लौटते हैं, ऐसे माइग्रेंट वर्कर्स को हम नहीं काउंट कर रहे हैं इस डेटा में। और ज़्यादातर देखो ये जो माइग्रेंट वर्कर्स जाते हैं दूसरे राज्यों में काम करने के लिए, ये पुअर स्टेट्स के पुअर रीजन्स से होते हैं और इनमें से ज़्यादातर वल्नरेबल सेक्शंस के लोग होते हैं, जैसे शेड्यूल्ड कास्ट, शेड्यूल्ड ट्राइब्स या फिर ओबीसी। बहुत से ऐसे भी होते हैं माइग्रेंट वर्कर्स जिनकी ट्रैफिकिंग हुई होती है, यानी बहला फिसला के उन्हें शहरों में ले जाया जाता है काम करवाने के लिए। और 70% ये माइग्रेंट वर्कर्स अर्बन या फिर पेरी अर्बन एरियाज में काम करते हैं। और अब देखो, जब ये माइग्रेंट वर्कर्स बड़ी संख्या में अपने घरों में लौट रहे हैं तो आप देखिएगा इसका असर काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज पर देखने को मिलेगा। काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज अपनी पूरी कैपेसिटी से काम नहीं कर पाएंगी क्योंकि लेबर की बहुत ज़्यादा कमी हो जाएगी माइग्रेंट वर्कर्स के होम स्टेट में पहुंचने से। माइग्रेंट वर्कर्स किन चैलेंजेस का सामना करते हैं जब वो दूसरे स्टेट में जाके काम करते हैं? उन्हें देखो किसी प्रकार के राइट्स नहीं मिलते, किसी प्रकार का सोशल सिक्योरिटी नेट नहीं मिलता, जैसे इंश्योरेंस या फिर सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर, मतलब इतने समय से पहले आपको कोई निकाल नहीं सकता, नहीं, ऐसा कोई राइट माइग्रेंट वर्कर्स को नहीं मिलते। जो एम्प्लॉयर है, जो रोजगार देता है माइग्रेंट वर्कर्स को, अपनी विम्स एंड फैंसीज के अनुसार काम से उनको निकाल देते हैं। और देखो वैसे लेबर संबंधित काफ़ी सारे कानून हमारे देश में हैं, लेकिन माइग्रेंट वर्कर्स को उन रेगुलेशंस का और लेबर संबंधित रूल्स का भी लाभ नहीं मिल पाता क्योंकि इन्फोर्समेंट काफ़ी ज़्यादा वीक रहता है। तीसरा पॉइंट, काफ़ी बार एम्प्लॉयर पूरे वेजेस भी नहीं देता है वर्कर्स को, मतलब जितनी बात हुई थी कि आपको एक महीने में दस हजार या फिर पंद्रह हजार रुपये दिए जाएंगे, वो भी नहीं दिए जाते। एम्प्लॉयर काफ़ी बार इस प्रकार की बात बोलता है, आपको काम करना होगा आगे, तब आपको पुराने महीनों के पैसे मिलेंगे, लेकिन मजबूरी में काफ़ी बार माइग्रेंट वर्कर्स को इमरजेंसी में घर जाना पड़ता है तो छुट्टी नहीं मिलती। ये सब दिक्कतें उन्हें फेस करनी पड़ती हैं। अभी भी देखो जैसे लॉकडाउन जैसे हुआ तो काफ़ी माइग्रेंट वर्कर्स ने अपने घर में जाने की कोशिश की और उनकी एक शिकायत यह है कि मालिक ने पैसा नहीं दिया, मतलब पुराने महीने जब तक काम हो चुका था, जैसे 22 मार्च को लॉकडाउन हुआ, 22 दिनों के पैसे भी नहीं दिए या फिर उससे पहले भी एक दो महीने के पैसे नहीं दिए और हमें वो पैसे छोड़ के जाना पड़ रहा है। बाद में देखो आर्टिकल में यह बोला जाता है कि सरकार ने प्रयास तो किया है हमारे देश में गरीब लोगों को राहत पहुंचाने का, लेकिन माइग्रेंट वर्कर्स के लिए कुछ खास नहीं था इस रिलीफ पैकेज में।
सरकार को उनके वेजेस को कंपनसेट करने के लिए इनफ कदम उठाने चाहिए, क्योंकि उनकी सिचुएशन फिलहाल के समय में काफ़ी खराब है। एक ध्यान देने वाली बात यह भी है, जैसा हमने डिस्कस किया कि ज़्यादातर जो ये माइग्रेंट वर्कर्स होते हैं वो पुअर स्टेट्स के पुअर रीजन से होते हैं, तो उन स्टेट्स की वैसे भी कैपेसिटी काफ़ी कम होती है इनको राहत पहुंचाने की। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का कर्तव्य बनता है कि वो इन स्टेट्स की हेल्प करे और इन माइग्रेंट वर्कर्स की हेल्प करे इस मुश्किल भरी सिचुएशन में। हम देखो कोविड नाइन्टीन की बीमारी से, महामारी से तभी अच्छे से लड़ सकते हैं जब हमारी सोसाइटी इंक्लूसिव है, हम किसी एक वर्ग को पीछे नहीं छोड़ देते हैं, हमारी सोसाइटी इक्विटेबल है, नॉन डिस्क्रिमिनेटरी है। इन क्राइसिस से एक चीज ये भी सरकार को सीखनी चाहिए, यूनिफाइड लेबर मार्केट हमारे देश में होनी चाहिए और यूनिवर्सल सोशल सिक्योरिटी सिस्टम का भी होना आवश्यक है। मतलब सोशल सिक्योरिटी सिस्टम मतलब जैसे इंश्योरेंस, गारंटी ऑफ टेन्योर, मतलब जो भी सोशल बेनिफिट्स सरकारी कर्मचारियों को मिलते हैं उसी प्रकार के बेनिफिट्स इन वर्कर्स को भी मिलने चाहिए। उनकी डिग्निटी का ख्याल रखना भी जरूरी है। ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.